Hello first standard, welcome to English lecture. Today's we learn chapter number 14. Its name Sundari, right? Sundari name है वो किसका नेम है यहाँ पे, तो वो हम यहाँ पे देखते हैं। Now we started chapter. Read and enjoy this story. ये छोटी सी स्टोरी है वो आपके लिए यहाँ पे रखी है, तो चलो हम रीड करते हैं। Sundari was a big red white and blue kite. Sundari कौन है? तो कि big red white and blue, red white and blue kite है, उसका नेम सुंदरी है। When Bobby made her she smiled at him. Bobby ने उसको बनाया और उसने उस पे उसको स्माइल दी, right. You are beautiful and I will call you Sundari, he said. उसने क्या कहा, किसने? बॉबी ने बोला कि तुम बहुत ही खूबसूरत हो, ब्यूटीफुल मतलब खूबसूरत हो, इसीलिए मैं आज से तुमको सुंदरी कह के बुलाऊंगा। One day Bobby took Sundari to the fair. एक दिन क्या हुआ, बॉबी है वो सुंदरी मतलब काइट को लेके कहाँ पे गया, फेयर पे, मतलब मेला होता है ना, राइट, वहां पे वो जाता है। The band was playing and everyone was smiling. अब फेयर पे तो क्या होता है, बहुत सारा गाना बजता है, धूम मचती है ना, तो वहां पे बैंड भी बज रहा था और सब है वो खुश थे। A merry go round was playing a happy little tune. Merry go round है वो भी घूम रहा था, उसमें भी एक लिटिल ट्यून बज रही थी, हैप्पी ट्यून बज रही थी, right. It was carrying lots of Bobby boys and girls round and round on its wooden animals. ये क्या है, यहाँ पे कहा गया है कि it was carrying lots of boys, वो बहुत सारे बॉयज और गर्ल्स को उसको उसमें कैरी कर रही है और राउंड एंड राउंड घूम रही है। उसके ऊपर जो वुडन के एनिमल्स है ना, उसमें सब बॉयज एंड गर्ल्स कैरी हुए हैं और वो राउंड राउंड घूम रही है। मेरी गो राउंड आपने देखा होगा कि देखो यहाँ पे पिक्चर है, उसमें कैसे बच्चे ऐसे गोल गोल घूम रहे हैं। Bobby looked for an open space where he could run and fly his kite. Bobby देख रहा था कि यहाँ पे कुछ ऐसी ओपन स्पेस मतलब खुली जगह हो जहाँ पे मैं आ, अपनी फ्लाइट काइट को फ्लाई कर सकूं और दौड़ सकूं। सुंदरी लुक्ड टू, सुंदरी भी वो देख रही थी, राइट, कि चलो ऐसे कोई स्पेस हो जहाँ पे हम अच्छे से खेल सके। Out in the grass ran Bobby. Grass था वहां पे, बा, बाहर ही थोड़ा सा ग्रास था, मतलब घास उगा हुआ था। Holding up his kite as high as he could. उसने अपनी काइट को ऐसे ऊंचे से पकड़ रखा जैस जितना वो ऊंचा ऊंचा पकड़ सकता था। Puff the wind came along. Puff मतलब हवा के भरने से जो चीज फूल जाती है ना, उसे पफ कहते हैं। The wind came along मतलब बहुत सारा पवन फूका, इसलिए क्या हुआ, वो काइट है वो पफ हो गई। Sundari started to fly up but she could not go very high. Sundari है वो फ्लाई करने लगी, लेकिन वो बहुत हाई तक, हाई लेवल तक नहीं जा सकती थी। A little dog was holding on to her long tail. Little doggy था, उसने क्या कहा, का किया था, ये उसकी टेल है ना, उसको मुंह में पकड़ रखा था। It was in his mouth, उसके मुंह में थी, उसकी टेल है वो बड़ी लंबी सी टेल होती है ना, वो उसके मुंह में थी। तो उसने क्या, डोगी के मुंह में थी, इसीलिए वो काइट है वो बहुत ऊंचे तक नहीं जा रही थी। ओके, तो हम ये चैप्टर में हम देख रहे हैं कि एक बोबी नाम का बॉय है, वो क्या कर रहा है, एक काइट बनाता है। वो काइट कैसी है, तो कि big blue white and red, right, blue colour, red blue और व्हाइट कलर की, व्हाइट कलर की काइट है और वो बिग है। और वो बॉबी ऐसा सोचता है कि you are very beautiful, मतलब तुम बहुत ही सुंदर हो, इसीलिए मैं तुम्हारा नाम क्या रखता हूँ, सुंदरी। उसने उसका नेम सुंदरी रखा। एक दिन वो मेले में जाता है, वहां पे वो उसको फ्लाई करने के लिए, राइट, और रन करने के लिए सुंदरी को लेके जाता है। और वहां पे एक ओपन स्पेस पे जहाँ पे ग्रास था वहां पे वो जाता है और जैसे ही हवा आती है तो काइट में क्या होता है, काइट में हवा भरती है तो वो काइट है वो ऐसे ऊंचे उड़ने के लिए तैयार होती है, लेकिन उसकी टेल है वो डोगी ने मुंह में पकड़ रखी है, राइट, इसलिए वो अप तक नहीं जा सकती, राइट। चलो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं आगे का चैप्टर।